ऐसा लक्ष निर्धारित करें जो आपको सुबह बिस्तर से उठने पर मजबूर कर दें क्या है आपके पास में वास्तों में ऐसा लक्ष आप सभी लोगों से पूछ रहा हूं एक कोशन इमानदारी से जवाब देना क्या आपके जीवन में ऐसा लक्ष है जो आपको सुबह बिस्तर से उठने पर मजबूर कर दें नहीं है तो आज से ही डिसाइड करना चालू कर दो और मेहनत करना चालू कर दो जो आपको सुबह बिस्तर पर उठने से मजबूर कर दें आप सभी लोगों से एक अनुरोध है क्योंकि आपकी भले की बात है इस संडे का टेस्ट सभी लोग लगाएंगे जिसको हिंदी में लगाना है वो हिंदी में लगाईएगा जिसको इंग्लिश में लगाना है इंग्लिश में लगाईएगा प्रॉमिस करिए सभी बच्चे मैं आप सभी लोगों से प्रॉमिस ले रहा हूँ प्रॉमिस करिए भाई इंडिया जबिगेस्ट फ्री स्कॉलर्शिप टेस्ट होगा अन अकेडमी लर्निंग एप पर एक करोड रुपे का पूल प्राइज आपके लिए अवेलेवल है ठीक है दोपेर बारा बजे टेस्ट होगा बिलकुल फ्री होगा फ्री एक्सिस करने के लिए जो कोड लगाना है उस कोड का नाम है दीपू टेन डीडबली पी यू वन जिरो दीपू टेन और आज 19 माई का दिन है और 19 माई का दिन आप जानते हो कि क्या दिन है 19 माई का दिन है जिसमें आपको सभी टीचर्स के नए बैचिस आपको एक्सिस करने को मिल रहे है भाई सभी टीचर्स की नई क्लासिस दोस्तों आज से चालू होने जा रही है प्रत्य एक का एक एक बैच सभी का चालू हो रहा है तो आप लोग आज ही जोइन कर सकते हैं बैच को कोई बात नहीं लाइट गई तो हमारे पास भगवान की दया से इन्वेटर है तो मैं बात कर रहा था कि सभी टीचर्स के बैचस आज से चालू हो रहा है और हमें सेलेक्शन लेना है तो हमें इन सभी चीजों को फोलो करना होगा प्रत्य एक सब्जेट के लिए महनत करनी होगी और अभी तो सबसे बड़ी बात दोस्तों यह है कि आपको इस बैचस के अंदर मॉक टैस के वीडियो सोलुशन भी मिलने वाने हैं आप जो मॉक टैस लगाएंगे प्रैक्टिस के लिए उस मॉक टैस के वीडियो सोलुशन भी आपको मिलेंगे चाहे आप तैयारी CGL की कर रहे हो MTS की कर रहे हो या फिर Stenographer की तैयारी कर रहे हो या फिर CPO की तैयारी कर रहे हो GD की तैयारी कर रहे हो जिस भी बैच के लिए आप लोग तैयारी कर रहे हो आप लोग आज ही access कर सकते हैं भड़ी आप मोका आपके पास में available है मोका भी मस्त आपके पास में available है और सबसे बड़ी बात पता एक है सबसे बड़ी बात ये है कि test आप लोग का Hindi और English दोनों में available है तो यह जन्जटी खतम हो गया कि क्या करना है तो आज ही इंडॉल कर लीजी दीपू 10 कोड लगाएंगे और इंडॉल कर लेंगे इसके अलावा दोस्तों जो प्लस सब्सक्रिप्शन है उसके वन येर के सब्सक्रिप्शन पर तू मंद का फ्री सब्सक्रिप्शन है दो साल के सब्सक्रिप्शन पर चार महिने का फ्री सब्सक्रिप्शन भी अवेलेबल है ठीक है तो चलते हैं हम लोग पहले कोशन की जरब आगे बढ़ते हैं ध्यान से और सोस समझ के जवाब देना Which one is odd? Which one is odd? Odd one out find करना है आपको Which one is odd? टेलीग्राम चैनल अगर सर्च करना है तो reasoning by दीपक सर्च कर लो ना क्या दिक्कत है reasoning by दीपक सर सर्च कर लो क्या प्लोबलम है सब कुछ reasoning by दीपक सर के नाम से मिल जाएगा क्या प्लोबलम है क्या देखते हैं कितने बच्चों का सही है question यार ऐसा question भी गलत हो सकता है क्या विश्वास ही नहीं हो रहा मुझे तो सच में आप लोग विश्वास ही नहीं हो रहा यह देखकर कि आप ऐसा question भी गलत कर सकते हो सच में आपको यह नहीं बता लग रहा कि कौन सा different है गजब के लोग है यार बिल्कुल यार यार इसको आप सीधा करते हो अगर आप इसको सीधा करते हो तो देखो सीधा करते हो तो यह white black white black इसको अगर आप पकड़के ऐसे सीधा करते हो तो यह आपको दिख जाएगा white black यहाँ पर ब्लेक वाइट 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 इसको देखना यहां पर देखना ब्लेक वाइट वाइट ब्लेक यहां पर यहां उल्टा हो रहा है इस जगह उल्टा हो रहा है ब्लेक वाइट ब्लेक वाइट मात्र बारा प्रसेंट लोगों का सही शरम की बात है मात्र बारा प्रसेंट लोगों का बिल्कुल सही है मात्र बारा प्रसेंट लोगों का सही है किते लोगों का सही है मात्र और मात्र बारा प्रसेंट लोग यह देखो जनता की हालत सर पोल नहीं आया है गजब के लोगें पोल कैसे नहीं आया है पॉल दिया है मैंने आंके खोल के देखो D1 जैसा है या लगे थोड़ा देखो आरम चे उपर एक विक्ती बोल रहा है सर दी भी तो एक जैसा है थोड़ा अच्छे से देख ले भाई पहले एक जैसा है या कैसा है कोई बात नहीं देखते हैं ना जब यहां पर फाइनल 35 कोशन टच हो रहे होंगे तब तुम्हारा क्या स्कोर होता है पहला कोशन जिसका गलत हुआ है नोट करते वे चलना कि पहला गलत हुआ है ठीक है जब कोशन सोल करना नहीं आता कुनाल तो अब पर क्या कर रह geld है पिए तैस्ट देंगा मतलब है तुम्हारा यह बोल रहा है की sir इसको भी anti localized गुमाओ, इसको क्यों anti course गुंआ तीक गुमाओ इसको डायरेक्लि दिखी रहा है न हुआ इसको गुमाने के लिए जरवत यह तो रहा हैं लिए तो सीधा अटेंश्ट्र पोजिशन में है न यह बल लात इंसकी गुमाणा सोलनालना भी बी और जी को पुमाना था लो सीखलो अबारामस चैप्टर वाइस चलता है दस बजे चैप्टर वाइस पढ़ाते हैं दस बजे यहां पर यह चलता है मिक्स बैटा मेरे हाथ में नहीं है मौहित क्लास के नोटिस वगेरा का ठीक है जो भी है मतलब आटोमेटिकली रेंडमली सिस्टम से जनरेट होती है चीज़े यहां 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 वाइस आरल के आईपी चलिए इसको चेक करी क्या बनेगा यह देखिए वाइस और आर कुछ लोजिक लग रहा है आपको समझ में आ रहा है देखिए सारे के सारे लेटर तो यतना तो पता लगया कि रिपीट हो रहे है पता सारे के सारे लेटर आई रहे है उसके अंदर तो यहां से चेक करी सबसे लास्ट से डी से हमारा अंसर स्टाट होना चाहिए इस इसाब से तो भाई आपको अगर ऐसा लग रहा है तो इस इसा तो बिल्कुल नहीं तो फिर आखिर क्या लोजिक अगर तुम कहो कि सर लास्ट वाले को उठाके फर्स पर लेके आये हैं तो आई ऐसा तो नहीं है पता है यहां पर क्या चल रहा है यहां पर डिक्रीजिंग ओडर चल रहा है थे आंसे देखू क्या चल रहा है डिक्रीजिंग ओडर अब इतना मैंने समझा दिया कि डिक्रीजिंग ओडर चल रहा है तो अब तो कोशन सही करके बता दो कम से कम अब डि पिर आगे ओ डबलू डबलार ओ FDA लास्ट वल सही है नहीं अब बताओ आंसर बताने के बाद भी 47% लोगों का सही है मातर बताओ अब इससे बड़ी क्या कहोगे फिर आप इसको क्या कहोगे मतलब मैं खुद बता रहा हूँ की आंसर इस तरीके से निकालना है उसके बावजूद निकाल पारे लोग आंसर सोचने वाली बात चलिए जल्दी से करके बताएंगे फड़ा फड़ से और आपका समय शुरू होता है अब बहुत अच्छा कोशन है हम से करना समय भी बर पूर दे रहा है हुई इसके लिए है कर दो कर दो समय समापती की घोशना हो गई है भाई अब यह देख लो कितने लोगों बस अई हुआ है यह कोशन खुद देख लीजिए आगग यार हो जाना चाहिए था यह यह तो मुझे लगता है कि हो जाना चाहिए था 110 दे रखा है टोटल कितने लेटर हैं यार लेटर देखो ना वन टू थ्री फोर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टैन लेटर से हैं बहुत सारी लोग पता है क्या करेंगे इसको नंबर्स देंगे जबकि ऐसा कुछ नहीं है टैन लेटर से टैन का स्कॉयर प्लस टैन लिखा ह यहां पर कितने लेटर रहें यहां पर देखो सिक्स लेटर है क्या लिखा हुआ है गया देखो साथ लिखावा हैं सही क्या इसको सही कर लो थोड़ा सा यहां पर इसने गलत गलत लिखावा है इसलिए ऐसा लग रहा है यहां पर 56 से यह यह 56 से यह तभी सोल नहीं हो रहा आपको चले इंडेफिनेट का क्या होगा देखिए का इधर की जल्दी से 12345678910 है तो आप इससे क्या बनेगा 10 का स्कॉर प्लस 10 कितना होगी 110 लोजिक भी नॉट कर लेना बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं उसको डायरेक्ली उसको नंबर करने की कोशिश करते हैं जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं था इसके अंदर है वेरी इंपोर्टेंट लोजिक वेरी इंपोर्टेंट कोशन अब आगए अब आगए अब आगए अगए बहुत बड़ी अला जवाब मज़ा आगया मज़ा आगया वाई मज़ा आगया एक दो आनंद आगया देख करो ज्यान से देखोगे तो आखे समझ में आ जाएगी क्या चल गए इसको आप लिख सकते हो स्कार्ड प्लेश्टा कर्चेवन स्पार्ट व्र स्टैन नियुक्तकर प्लेश्यव्ल्स वन तउसा स्ट्राइवन का स्ट्राइवन कि इसकोयर प्लेश्चेविं क्या चल रहा है इसक्वाइर और प्राइम नंबर प्लस वन मजा आ गया की नहीं है कि फटा फट से बता तो प्राइम नंबर का इसक्वाइर प्लस वन चल रहा है यहां पर कितना अमेजिंग कोशन था यार कितना शांदार कोशन था मजा आ गया कोशन देखकर कि चलिए देखते हैं कि अमेजिंग मज़ा आगया यह देखकर भी मज़ा आगया काफी सारे लोगों ने कर लिया इस कोशन को क्या चल रहा है जी बिल्कुल सही पेचाना अपने अपोज़िट चल रहा है पर मात्रित 63-70% लोग बताने के बाद शायद कर पाएं हैं देख लो चेक कर लो अभी भी समय है आराम से कोई दिक्कत नहीं है आराम से चेक कर लोगे तो मज़ा आ जाएगा यह एक दूसरे के अपोज़िट है यह एक दूसरे के अपोज़िट है लेकिन यह तो ऐसे लिखे में हैं भाई यह और यह जो हैं यहां पर आने वाले डी का अपोज़िट डबलू है एफ का अपोज़िट यू है यह बीच वाले तो स्वैप किये हैं सिर्फ दो ई का अपोज़िट वी ओ का अपोज़िट एल और इनको स्वैब कर दो यहां आई यहां टी है तो क्या बनेगा वी आई टीयल T-L V-I-T-L एवन गांस V-I-T-L जिस तरीके से ब्रेड आटे से बनती है जिस तरीके से ब्रेड आटे से बनती है बनने दो अरे भाई जैज ओट्स जो है बहुत सारे अनाज से मिलकर बनता है आट्स बहुत सारे अनाज से मिलकर बनता है तो उसी तरह का फ्रेंच जो है फ्रांसी सी जो है फ्रेंच जिसको पर बहुते हैं भाशा वो बहुत सारी भाशाओं से मिलकर बनती है जल्दी से अगला कोशन ब्रेड आटे से संबंधित है तो इस्टील किस से संबंधिते तो इस्टील किस से संबंधिते सब्रेड आटे से बंती है तो इस्टील लोहे से बनता है और उसमें मैं जो यह एलोई होता है एक वेकितिन लिख रहें कि यह एलॉई होता है मिश्रिधातु अरे भाईया कि सोचो आराम से अभी बता चल जाएगा अरे यह मत सोचो कि मैंने सही किया है इसकी कोई गारंटी नहीं है आपको तो अपना दिमाग लगाना है मैं तो उटपड़ां कुछ भी लगाऊंगा आपको भ्रमित करने के लिए आप अपने समझ के बता हो इस्टिल किस्से बनता है इस्टिल किस्से बनता है भाई बता ना अब बनता किस्से है मैं तो यह पूछ रहा हूं उसके एंदर क्या क्या होता है लोहा क्रोमियम और बिल्कुल सही जवाब है एलोई होता है सही बते मिश्रिधातू होती है अब लिगाने एक साथ अगला देखिए बाईस बारा और एक्तालिस क्या बनाएंगे लोजिक बाईस बारा और एक्तालिस अगर मैं एक्जामिनर होता न दोस्तों और मुझे अगर बोला जाता कि एक एक्जाम के लिए कोशन सेट करना है तो अगर मुझे इस कोशन के बारे में इसके लोजिक के बारे में पता होता तो मैं सबसे पहले भाई इसी लोजिक को देता है इसके लिए मैं पॉल दूँगा लेकिन आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि कोई भी जल्दी बाजी नहीं करेगा इस कोशन को करने के लिए समय लेलो बले से लेकिन अच्छे से कर लेना जो सोचना है सोचलो पहले कोई दिक्कत नहीं मैं क्या के रहा हूं मैं खुद बोल रहा हूं कि समय लेलो भले से एक मिनट लेलो लेकिन आज यह तुमारी परिक्षा की घड़ी है कि तुम कितनी देर में इस कोशन को सोल कर पाते हैं कि यहांसे आप लोग अंसर का खुदी देखकर पता लगा सकते हो कि 21 प्रेंट לב एब बोल रहे इं बाईस प्रसेंट लोग ब बोल रहे Él अठारा प्रसेंट क्वर और 49 प्रसेंट बोल रहे हैं यहांसे अंदाज कों कितने लोग क्या बोल बर में दोड़ दो कितना हो पहला option चेक कर रहा हूं मैं A option 3 प्लस 0 बराबर 3 2 प्लस 3 बराबर 5 1 प्लस 3 बराबर 4 इन सब को जोड़ना एक पर 3 प्लस 5 प्लस 4 ये भी किता बना रहा है 12 मज़ा आ गया आनन्द आया आया आनन्द 21% लोगों ने जवाब दिया है उनमें से भी भाईया आदे लोगों ने तो तुक्काई मारा होगा डेफिनेटली ऐसी अल टप्पे में सही हो गया होगा ठीक है नोट कर ले ना इस लोजिक को नोट कर लो अभी भी समय है नोट कर लो क्या किया हुआ है संख्याओं का योग करके लिखा हुआ है फिर उनको भी जोड के एक संख्या बनाई हुई चलिए इस कोशन को करके बताइए सोच समझ के और आराम से करें कोई जल्दी बाजी ना करें आपका समय शुरू होता है आप इस संड़े का टेस्ट ऐसा होने वाला है आप जिन्देगी पर याद रखोगे इस संड़े का जो अनकेडमी का जो टेस्ट है उस टेस्ट को दे ले ना बस ठीक है जी हाँ इस संड़े का टेस्ट जो देगा उसको ऐसा सुझाएगा कि टेस्ट में अभी हमें और कितना कुछ सीखने के आउशक्त है देखिए संख्याओं को देख लेना चलिए नहीं आ रहा आपको कोई बात नहीं इसको देख लेना एक बर इसको देख लेना भाई एक बर चार इंटो तीन धियान से देखना आगे की दो डिज़िट चार इंटो तीन सर बारा और पांच इंटो साथ पैंपिस दोनों को जोड़ दो बारा प्लस 35 यह हो गया 47 ऐसे इसको देख लो इसको देख लो भाई दो इंटु एक दो दो इंटु एक कितना हो गया तो और नो इंटु दो अठारा क्या बनेगा दो प्लस अठारा बराबर 20 कि चली कि सबसे ज्यादा एक्जाम के अंदर टाइम टेकिन कोशन आज पता दोस्तों क्या हुआ आज में दिन आज में जो दिन में शाम को क्लास ले रहा था प्माज वजे उसमें दो तीन बच्चे ऐसे थे जिन जो मतलब जिनके शायद फादर की डेर तो गई कोरोना की वज़े से हैं अब वो पढ़ाई छोड़ने को तयार होगे बताओ मैंने उनको समझाया कि मैंने गा यार पढ़ाई छोड़ना अगर सोलुशन होता तो फिर तो कप कही छोड़ दो फिर वालतू के ड्वोंग रचने की जरवति क्या है अगर तुम्हारे उपर याप बीती नहीं बीचिए हजारों पर इवा और देखिए मैं मानता हूं कि आगर किसी के तो यह तो उसको वर्क करना पड़ेगा अगर जिम्मेदारी आगर उसके उपर आगए तो कम से कम उस चीज़ को एहसास में लाके जितनी मैं आप लोग यह मैं करूंगा आप मुझे परसनल मैसेज भी कर सकते हैं कोई इशू नहीं है कोई दिक्कत नहीं मुझे और मैं आपको गोल रहा हूं कि पढ़ाई छोड़ना इस नौट सॉलूशन पढ़ाई छोड़ना सॉलूशन नहीं उसका बस इतना मुझे पता है ठीक है छे और दो पहला ओप्षन है छे और दो को चेंज करते कर देते हैं भाई 12 इंटू 2 9 इंटू 4 प्लस 12 डिवाइड भाई 6 माइनस सॉल कर लो 56 प्लस 5 माइनस 24 आप बताइए दोस्तों सही का है या गलत का मिन है 31 माइनस 24 37 37 एए ओप्षन इस दिक रेक्ट आँज़ों वही मैंने उनको समझाया मैंने ठीक है यार एक्सेप्ट करो चीजों को और जीवन में आगे बढ़ो और कोई भी सीदी सी बात है कि देखो यह पैंडमिक सिचुएशन सभी के लिए और ऐसा नहीं है कि यार आपके परिवार में देट वी तो हमें दुख नहीं है भाई जो रियलिटी में फील कर सकता है उन चीजों को उस हरेक्वेक्टी को दुख है और उस सब आपके साथ है सब बच्चे आपके साथ में इसा परिवार ही अपना यह क्या रहा है डेली बेसिस पर हम अपनी प्रॉब्लम के सॉलूशन निकालने की कोशिश करते हैं आप जिन्दगी अगर इतनी आसान होती तो फिर बात ही गया थी आसान नहीं है उसी की जत्तो जहत में तो हम आगे बढ़ रहे हैं न पर लेकर तो नहीं बैठ सकते चीजों को नेगेटिव सोचकर तो और भी दिमाग खराब होगा आपका भी अगला आजाएगा बारा का स्कॉयर बारा का स्कॉयर कितना हो जाएगा बताओ बारा का स्कॉयर हो जाएगा 144 चली इस को करी सम पूल्स आट्यूप्स वेरी गूड़ू फास जल्दी से करके बताओ 5 सेकट के अदर सर सं पूल्स आरट्यूप्स आरट्रक ड्रूंक और ट्रंक्स आर ट्यूब रॉन्व और ट्यूब सार पूल रॉन्व सम्ट रंक्स आर पूल राइड तो आंसर बनेगा थाड़ फोल क्या बनेगा थाड़ फोल चलिए नेक्स अगला कोशन जी जी के बाद है चाहिए minus 1 plus 2 minus 3 plus 4 plus 4 करेंगे तो क्या आएगा जे ओसे minus 1 plus 2 minus 1 plus 2 minus 3 plus 4 13 और 4 प्या जाएगा Q J Q X is the correct answer क्या answer आगे है J Q X चलिए next क्या बनेगा अगला यहां तो यहां तो गेप ही अलग चल रहा है पर गेप से मतलब भी नहीं है आपको क्या लग रहा है कि यह answer बनेगा इस तरीके से आप खुद देख लो कहां बना answer आप खुद देख लीजिए कि आपका answer कहां बनाए नहीं बना तो फिर बताओ क्या आगा बताओ क्या बनने वाला आराम से कर लो अभी भी समय कर रहा हूं यह लो पोल लो और मुझे बताओ कि क्या answer आएगा आज का एक कोशन आपको सोचने पर जरूर मजबूर जरूर करेगा कि यस मुझे कितना आराम से भी और भी चीज़े सीखने की आउशिकता है यह आपके IQ पावर को जरूर बढ़ाएंगा आज का session वोवल एक बच्चा बोल रहा है कि सर वोवल सर वोवल से कर लो तो भाई यहां तो फिर दो वोवल है यहां एक ही वोवल है यहां एक ही वोवल है यहां वोवल ही नहीं तो वोवल तो आपका फेल हो गया फिर भाई उपर के तीनों में तो फिर दो वोवल है अब देखो यहां पे अगर इनको क्रमांग दें तो आप क्रमांग क्या बनेगा पहले क्रमांग देना सीखो क्या बना तीन पांच नो यहां पे क्रमांग दो क्या बनेगा पांच साथ ग्यारा यहां क्रमांग दो क्या बनेगा दो, तीन, पाँच, यहां करमांग क्या बनेगा, तीन, तेरा, यहां कौन सा अलग है, 9 is not a prime number, 9 prime number नहीं है, बागी सब क्या है, sequence of prime number, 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 but it is not a sequence of prime number, which one is different, a option is different, हर कोई यह सोचता है कि मैं gap से करूँ, gap निकालू, gap से करूँ, gap निकालू, लेकिन नहीं, gap नहीं था, prime number की series थी, उसके अंदर, चलो इस question को छोड़ो, आप पहले इसको करूँ, क्या बनेगा, उसके, प्लिकालू, मज के जहाँ, नहीं, हमाझा, क्या करूब बनेगा है, यह दूंदर, झाम बनेगा है।, प्लिकालू, झालो, मैं, आप है।, झालो, चुजवित है।, तो, है।, झाल झाल भाईया ओब्यसी बात है हाथ ही क्या इस्तंदारी जानवरे मेंड़क नहीं है यादख लेना मेंड़क इस्तंदारी जानवर नहीं है है चलिए नेक्स अगला कोशन आठ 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 सोरी अड़ सट प्रसेंट लोगा डी आंसर था जो की बिल्खुल गलत है चलिए नेक्स सोच समझ के जवाब दें आराम से देहें देहें झाल करे याद बेमार को वाद दो में धे हाए्यवार आठ समझ के अगला का ब्लाथ कुलोग का प्रसेंट प्रसेंट अगला कुल बिल्खुल दो बिल्खुल है? झाल झाल धराशाई हो वही जनता एक बार और पोल हो जाए ये लो अब तो सही कर दो देखिए ध्यान से देखिए मूवमेंट नियान से देखो एक लगातार आया फिर दो छोड़ा फिर तीन अब चार तो चार छोड़ेगा तो वापिस वही आजाएगा एक दो तीन चार यानि वापिस वही आजाएगा देख लो आप खुद देख लो चार पे तो वापिस वहीं आजाएगा तो diagonal तो समझ में आगया कि आपका वहीं आना चाहिए तो इसका मतलब A और B तो आपका आंसर है नहीं है ना अभी circle को देखो एक दो एक दो तीन अब चार यानि वापिस वहीं आएगा लेकिन opposite देखी क्या होगे एक दूसरे की opposite तो अब black वाला उपर आएगा and white वाला नीचे तो c option is the correct answer चलिए next अगला question very good guys V से T क्या हो रहा है minus 2 हो रहा है TCR minus 2 हो रहा है R minus 2 करेंगे तो क्या आएगा P आएगा फिर N से हैं minus 1 minus 2 minus 3 करेंगे तो क्या आएगा 11 में से 3 जाएगा तो 8-8 पर आएगा H pH is the correct answer इसको देखो जहां से देखिए जूम आउट करना पड़ेगा देखिए बताईए बाई जल्दी से बताईए पड़ा पड़ से आएगा पिर्कुल सही जवाब द्यान से देखें चलो यार कापी दूर है इसको कोई बात नहीं कर लोगे आप इस तरी कोशन को चलो आप इसको करो सही होता तो देख जाता सी ओप्शन वैसे आ जाता सरहां के फोर्ड ने का इरादा आए गया नहीं मिना जी बिल्कुल नहीं है चले बनाईए अगला कोशन देखो इसको देखना चार इंटू तीन क्या बना रहा है बारा और जो थर्ड डिजिट है न वह एजट इस देखो लिखी विए पिर ऐसे देखना बी ओप्शन को भी देख लो छे पंजे का तीस ये तीस चे बंजे का तीस तो आई गया ये दो यहां लिखावा इस दो को यहां लिख दिया उन्हों सी ओप्शन साथ दुनी चोधा बनना चाहिए था पर इक्तालिस बन रहा है यही अलग और यहां देखो ती आट यह चोविस चोविस और यह छे एज़ट इस विच वन इस दिफेरेंट सी नहीं बन रहा है चली नेक्स कोशन अमेजीन कोशन था दोस्तों मजा आया चली नेक्स अगला कोशन देखिए कैलकुलेशन स्पीड को फास्ट करना और आईक्यू लेवल यूज करना अपने आप सारा का सारा प्रैक्टिस का खेले और कुछ नहीं सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस का खेले कि आपको जितना ज्यादा मजा आएगा ना कोशन के साथ खेलने में उतनी ज्यादा आपकी स्पीड इंप्रूव होगी ये बात आप याद रख लेना आपको जितना ज्यादा अगर आपको मजा नहीं आएगा तो आपकी स्पीड इंप्रूव अभी होगी नहीं सकती आपको मजा आना चाहिए जैसे यह अर्थ पूर्ण एक्रम निकालना है थोड़ा सा देखो पत्रकार प्रेस संपादक पाटक घटना भाई कहीं घटना घट चेक करने के बाद और फिर जब छपकर आती है तो पाठक पड़ता है यह लोजिक इसका और घटना घटित होगी पत्रकार कवर करेगा संपादक के पास ले जाएगा प्रेस में वो छपेगी एडिटर एडिट करने के बाद क्या करेगा उसको प्रेस में छपवाएगा और फिर रीडर रेड़ करेगा यही प्रोसेस होता है सिंपल सा चलेगा नेक्स कॉशन इस आकरती में कित्ते त्रपुझे हैं कित्ते त्रपुझे भाई साकरती में एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, नौ, नौ के बाद, यह दोनों मिलकर बना रहे हैं, नौ के बाद यह हो गया, दस, सही है, देखें, एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, नौ, यह हो गया, दस, दस के बाद यह दोनों मिलकर बना रहे हैं, यह हो गया, ग्यारा, ग्यारा के बाद, यह दोनों मिलकर बनाएंगे, ग्यारा के बाद, यह हो गया, बारा, बारा के बाद, यह हो गया, तेरा, यह होगया तेरा यह होगया चोदा चोदा के बाद पंदरा यह पंदरा होगा क्या पंदरा के अलावा अलावा आपका और कोई बन रहा है कि बताओ पंदरा के अलावा और कोई बन रहा हो देख लो आराम से अभी भी समय है आपके बास कि बताइए कि नहीं तो कि इतने बनेंगे टोटल फंदरा फिफ्टीन इस दी करेक्ट आंसर पांच के विप्रित क्या आएगा बताइए रहा हमने कोशिश की पर टाइम लग जाता है कोई बाती लगने दो टाइम लग रहा है टाइम लगने तो कोई दिक्कत नहीं है पर कॉशन आप सही करो बस कॉमन वाले के विप्रित हमेशा वो नंबर आएगा जो दिखाई नहीं देता पांच के विप्रित क्या आएगा दो क्या आएगा भाई के कि विप्रित क्या आएगा दो कॉमन वाले के ए पोसुट हमेशा वो नंबर आ यह दीक्थ ति तरब जायेगा तो सब में जा रहा है तिर का निशान को पर यह दित shitty बन रहा है गक्थ इससे देखें अगर आप तो वी शेप बन रहा है इसमें नी बन रहा है इसमें नी बन रहा है इन दोनों में वी शेप बन रहा है इन दोनों में बन रहा है वी शेप तो ज्यान से देखो आप अगर इन दोनों में वी शेप बन रहा है तो अब इसको भी देख लो क्या बनेगा यहाँ पर तो complete triangle ही बन रहा है यहाँ पर तो यह complete triangle ही बन रहा है तो यह भी रॉंग है कौन सा बनेगा बी option है इस दी correct answer चली दी गई आकरती में सन्हित विकल्ब का चैन कीजी दी गई आकरी में सहित विकल्ब का चैन कीजी कौन से आकरती साही है था इस में जी बिल्कुल सही पेचाना आपने वी option को कुछ लोगों नहीं यहां पे बोला है और बिल्कुल 100 परसेंट सही बोल दूगे इसको में कि 100 परसेंट सही बताओ थोड़ा सोच समझ के आराम से दिमाग लगा लो फिर पता लगा कि तुमारा आंसर चेंज हो जाता है पिर एंड टाइम पे इससे अच्छा है पॉल कर देता हूं मैं सब एक और कोशन कंप्रीट करिए बड़ा मज़ा आता है ऐसे कोशन के अंदर असली आईक्यू लेवल की परक हो जाती है यहां से कि हाँ देखकर कितना जल्दी कर पाते है पहले बाद राइट साइट पर तो अरेंज हो गई कहाँ दो साइट उस्य साइए लुखी निया यहां पर देखो कितना सा शेप है पर यह बड़ा वाला चोड़ा वाला तो आएगा नीए यहदोनों रो माँच्छ है आईगा तो इसमें से और इसमें से एककी अब बात इतनी रिफिकी निए इसके अंदर और विफ्य क्या आ पर इसके अंदर और इसके अंदर सर्किल वाला शेप बनेगा तो इसमें तो वी वाला शेप बन रहा है तो यह भी रॉंग है क्या बनेगा ए उप्शन इसदी करेक्ट आंसर मात्र और इंचास प्रसेंट लोगों का सही था इसको करिया आप बताईए अगर इनको अंग्रेजी वर्ण माला के क्रम में वहवसित किया जाए तो कौन सा अक्षन दाएं छोड़ से आठवा होगा वेरी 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 इंपोर्टेंट अल्फाबेट टेस्स से रिलेटर यह कुशन आता है एक्जाम में देखते हैं भाई क्या बनाते हो आप किaug Allen को आप किया अल्फाबेटिकल ओडकर में अरेंज करों पहले क्या आएगा जीए अ है एक किति बार आरे दो बार आरे डिक ऐति बार आरारा दो बनार डी इस c यही नहीं ड्यारly डी ऐके बाद आर कियर ओडर ए किति बार आ तो बार दो आरर आर है कि जी आ रहे है कि एल आ रहे है आर आ रहे है एस आ रहे है और टी आ रहे है तो बताईए दाएं से दाएं छोड़ से आटवा अक्षर कौन सा है दो तीन चार पात छे साथ आठ दाएं छोड़ से आटवा अक्षर है ई दाएं छोड़ से आटवा अक्षर कौन सा है ई है चलिए जल्दी से करकے बताई बड़ाबट से इस question को Do fast guys, Do fast, जल्दी से करी VG के पश्चिम में है G के पश्चिम में कौन है V तता T के दक्षन में VG के पश्चिम में है तता T के दक्षन में वी जी के दक्षण में है तथा टी के दक्षण में है तथा टी के दक्षण में कौन है तथा टी के दक्षण में है तो टी के दक्षण में कौन है वह या वी वी खुद टी के दक्षण में है वी खुद टी के दक्षण में है ये लीजी-वी खुद T के दक्षन में, U-T के पूरू में, U-T के पूरू में, U के संदर्ब में, V किस दिशा में? यह क्या हो गया साउथ वेस्ट, बी ओप्शन, के को ग्यारा लिखा हुआ है, काइट को लिखा हुआ है, 45, तो नाइट को क्या लिखा जाएगा है, ग्यारा प्लस नो प्लस बीस, बीस और बीस, चालिस प्लस पाँच, यह हो गया, 45, तो जल्दी से बता दो इनको जोड़कर फटाफट से क्या बननेगा, यह हो गया, पंदरा, पंदरा दुनी, तीस और बीस, पचास, अठावन, सी ओप्शन, आमेजिन कोशन, बता दो जल्दी से, क्या बनेगा, यह कोशन कर लिया, तो लाइव जिंगा लाला हो जाएगी मस्त, 23, ध्यान से देखो, 23 प्लस 2 एंट्टू 3, यह देखिए, यह हो गया, 29, तो देखिए, 29 प्लस 2 एंट्टू 9, उन्हीं संख्याओं को गुणा करतू, 18 और 29, इतना हो गया, 47, 47 प्लस 4 एंटू 7, यह हो रहा है, 75, 75 प्लस 7 एंटू 5, यह हो रहा है, 110 की संख्याओं को गुणा करोगे, तो 0, 0 जोड़ोगे, तो 110 ही आएगा, सही है, बताइए, क्या आएगा, 87 आ गया, मज़ा आ गया, कोशन में, चलिए, नेक्स्ट, दू फास्ट, बिल्कुल सही पेचाना आपने, यही ट्रिकी कोशन होते हैं, जो एक्जाम के अंदर, पूछे जाते हैं, अब आया आप लाइन पे, अब समझ में आया दो-चार लोग गें, कॉम्प्लिकेटेड नहीं आते कोशन, सही का आपने, कोशन जादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं आते, कोशन कैसे आते हैं, ट्रिकी आते, बिल्कुल सही पेचाना, अब इस कोशन को देखना थोड़ा, यह एक के पीछे एक बेठे, पांच पंक्तिया हैं, जिनमें सारे बच्चे एक के पीछे एक बेठे, A बेठा है, C के पीछे, यह लो, A बेठा है, किस के पीछे, C के पीछे, लेकिन B के आगे, B के आगे बेठा है, C बेठा है, E के पीछे, D बेठा है, E के आगे, यह लो, तो बहुता कि अंतिम, तो पहली पंक्ति से अंतिम पंक्तिक तक वे किस करम में बेठे हैं, यह ऐसे ब कौन सा प्रयोग करके नहीं बना सकते वो पूछ रहा है कि कौन सा प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है बताए कि कौन सा प्रयोग करके नहीं बना सकते बिल्कुल सही जवाब दोस्तों आप ट्रस्ट जो है ध्यान से देखिए ट्रुस्ट क्या टी दो बार आ रहा है क्या नहीं बना सकते हैं अब ट्रस्ट पर यह नेक्स क्लास के अंदर मिलते हैं दोस्तों फटाफट से क्लास चालो होने माली अपनी नेक्स अग्ली वाली और आप सभी लोगों से अनुरोद है कि आप इस नहे वाले बैच को जोईन कर लें सब्सक्राइब कर रहे होते हो कि कब से सभी टीचर की क्लास मिलेगी अलग अलग टाइमिंग पर टैस्ट सभी को लगाना है यह बात याद रखलो प्रॉमिस कर लिया आप सभी लोगों ने कि यस सर इस बार दोपर बारा वज़े का समय किसी को नहीं देंगे संडे का टैस्ट लगाएंगे सभी टीचर की क्लास हो गई है चालू और कर जो फटाफट से आप जॉइन इस बैच को बारा मई से बहुत सारे चालू होते पर उननीस मई से आज से इन सभी टीचर्स की अगली चालू होने वाली क्लास के अंदर सभी लोग आ जाएं अन अकेडमी पर फटाफट से प्रोफाइल को भी फॉलो कर लें थाकि उन लोगों को टाइम पर नोटिफिकेशन होगेरा मिल जाए क्लास का यहां से भी डारेक्ली एकसेस कर लबा होगे आप लोग ठीक है और कोड तो आप सभी लोग जानते ही हो एक साल के सब्सक्रिप्शन पर दो महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन है दो साल के सब्सक्रिप्शन पर चार महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन है इसके अलावा डिसकाउंट है और इसके अलावा जो आप पेड स्पेशल क्लास लेते हो उ उस पे जो आपके क्रेड़िट कोड्ट क्रेड़िट पॉइंट्स होते हैं उससे भी आपको सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा वो भी आपके लिए फीरी का कारे करेंगे जल्दी सब्सक्राइब जल्दी सब्सक्राइब जल्दी आजाओ जल्दी आजाओ अगली क्लास चालो होने वाले